सबको जय मसीह की। मैं जतिन बब्बर और आप देख रहे हैं Masih Pariwar Channel. जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं इस चैनल पे प्रभु के अलग-अलग दासों की वीडियोस डालता हूं, तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप प्रभु के वचन को सुन सके। वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिन लोगों तक वचन नहीं पहुंचा है उन तक भी वचन पहुंच सके। सबको जय मसीह की। एक बार मैं आपसे दोबारा कहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय मसीह की।
बहुत इंपॉर्टेंट है आज का वचन, आपने मिस नहीं करना। कब गिरते हो आप? जब आपको शैतान की जुक्ति नहीं पता होता, शैतान की प्लानिंग्स नहीं पता होता। आप में से मैं बताता हूं ये वचन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आप में से कौन व्यक्ति कह सकता है मैं आत्मिक जीवन में जो आपने ढाई घंटे प्रेयर शुरू की, या एक घंटा करते हो, कितना भी करते हो, कि आप आत्मिक जीवन में बढ़ रहे हो, ग्रो कर रहे हो। कौन कह सकता है मैं एक साल तक कभी घिरा नहीं अपनी लाइफ में, प्रेयर में, अपने आत्मिक जीवन में? हमेशा एक साल आनंदित में चला और कभी मैं अपनी प्रेयर में कम नहीं हुआ, डाउन नहीं हुआ। कौन कह सकता है? जितने देख रहे होंगे, गिनती के लोग होंगे तीन चार पांच छह। कौन कह सकता है कि मैं आठ महीने तक खड़ा हूं? गिनती पंद्रह बीस हो जाएगी। कौन कह सकता है मैं प्रेयर मेरी कभी टूटी नहीं, मैं पांच महीने से लगातार प्रेयर कर रहा हूं? कौन कह सकता है आपके बीच में पांच महीने मैं भरपूरी के साथ बिना कोई रुकावट के रोज प्रेयर करता आया हूं, एक दो दिन, एक तीन चार दिन भी मेरे टूटे नहीं, पांच महीने में लगातार प्रेयर करता हूं। कौन कह सकता है? हालेलुया। कौन कह सकता है कि मैं तीन महीने भी लगातार जो मैंने प्रेयर स्टार्ट की चला? अपने आप को मनन करके देखो। अब सोचने वाली बात है, अगर आपको पता है कि कभी भी आप अपनी लाइफ में, आप मसीह में पांच साल हो गए, दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए, बीस साल हो गए, कभी भी आप दो तीन महीने के पार नहीं निकल पाए अपनी पवित्रता में, अपनी प्रेयर लाइफ में, आत्मिक जीवन में, तो अब आपको कितना अलर्ट होने की जरूरत है। अगर आज आप प्रेयर कर रहे हो, लिखा जो खड़ा है वो चौकस रहे, कहीं गिर ना जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है Sermon आपके लिए, ये परफेक्टिक है, ये Holy Spirit आपको बचाना चाहता है कि आप लॉन्ग टाइम चल पाए। जो हद आपकी एंड थी कि मैं कभी तीन महीने से पार नहीं जा पाया, मैं पांच महीने से मेरा आत्मिक जीवन पार नहीं जा पाया, मेरी प्रेयर लाइफ, आज का मैसेज सुनने के बाद और इसके बाद जो एक दो होने वाले हैं, आपकी वो हद टूटने वाली है, आप हद से पार होने वाले अपनी अपनी लिमिट को क्रॉस करने वाले हो यीशु नासरी के नाम में। अपनी स्पिरिचुअल लाइफ की लिमिट को आप क्रॉस करने वाले हो, आपकी प्रेयर लाइफ की, आपकी होलीनेस के जो टाइम पीरियड है उसे आप क्रॉस करने वाले हो यीशु नासरी के नाम में। आनंदित हो जाओ, खुश हो जाओ यीशु के नाम में।
आज जो भेद आप सुनने वाले हो, मैं जानता हूं आप Amrit Sandhu Ministry में केवल आप मैसेज नहीं सुनते हो, आप भेदों को सुनते हो। जो भेद आपने जाने नहीं होते वो भेदों को आप सुन, सुनते हो। और क्यों, क्यों सुनते हो? क्योंकि बाइबल में परमेश्वर ने हमें भेद के भंडारी बोला है। हालेलुया। मतलब एक बिलीवर भेद प्राप्त करने वाला होना चाहिए। तुम चुना हुआ वंश, राजपदधारी, जाजकों का समाज और एक भेद के भंडारी हो। हालेलुया। तो भेद जब तक आपकी जिंदगी में नहीं है आप आगे नहीं बढ़ पाते, और एक पास्टर अपनी कलीसिया को आगे उन्नति नहीं कर पाता जब तक उसे भेद नहीं परमेश्वर की ओर से मिलते। मेरा बिलीव है जब जे और जब पौलुस कहता कहता जब मैं तुम्हारे पास प्रीच करता हुआ आया तो मैं शब्दों या ज्ञान के साथ नहीं आया कि हाँ मैं कुछ दो चार शब्द तनु सिखा, सिखा रहा हूं या कुछ ज्ञान की बातें, वो तो आप टीवी में भी सुन सकते हो ज्ञान की बातें, अब भाई कोई कुछ भी किताबें पढ़ के जनरल नॉलेज ज्ञान की बातें सीख सकते हो। कहता मैं तुम्हारे पास शब्दों या ज्ञान के साथ नहीं, भेद की रीति पर परमेश्वर की सामर्थ से भरा हुआ तुम्हारे पास आया, भेदों के द्वारा परमेश्वर की सामर्थ को लेकर तुम्हारे पास आया, तां जो तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञानों पर नहीं परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो, तां जो तुम्हारा विश्वास स्टडियों करने के ऊपर नहीं हो कि मैंने स्टडी करना है, मैंने एक ही चीज पर तुम्हारा ध्यान ना रहे, तो तुम्हारा विश्वास परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो कि जब हम परमेश्वर के साथ भेदों को, बाइबल को केवल टीचिंग एक शिक्षा के रूप में, एक किताब के रूप में नहीं, परमेश्वर के दिल, परमेश्वर का हृदय एक भेद को जानने के रूप में हम पढ़ते हैं, तो हम अपने छुटकारे को, अपनी हीलिंग को, अपनी उन्नति को देखते हैं अपने जीवन में। यहां पर लिखा है दूसरा कुरिन्थियों उसका दो अध्याय उसकी ग्यारह आयत को आप पढ़ेंगे। यहां पर लिखा है कि शैतान का हम पर दाव ना चले, क्योंकि हम उसकी जुक्तियों से अनजान नहीं हैं। कि शैतान का हम पर दाव ना चले, शैतान का हम पर तीर ना चले, शैतान की योजना हम पर पूरी ना हो जाए, शैतान गरजदा शेर हमको पाड़ के खा ना जाए, शैतान का हम पर दाव ना चले, क्योंकि हम उसकी जुक्तियों से अनजान नहीं हैं। आज आप दुखों में शैतान के सताए हुए, शैतान आपकी आत्मिक उन्नति को रोकता है, शैतान आपकी हीलिंग को रोकता है। शैतान को पता है ये आत्मा में बढ़ गया, बहुत सारी रूहों की आत्मिक उन्नति होगी, वो आपकी आत्मिक उन्नति रोकता है। शैतान को पता है ये हील हो गया तो इसकी गवाही की तरफ बहुतों का विश्वास बढ़ेगा और बहुत लोग अपने जीवन को समर्पित करेंगे परमेश्वर के सामने। वो आपकी हीलिंग की गवाही को रोकता है, वो आपके अंदर से जाने को अपने आप को रोकता है, डिलीवरेंस को रोकता है, वो आपकी आशीषित आपको होने से रोकता है।
क्यों? क्योंकि आप शैतान की युक्तियों से अनजान हैं। पौलुस कहते हैं मैं शैतान की युक्तियों से अनजान नहीं हूं, क्योंकि मैं भेद का भंडारी हूं। मेरे ऊपर यहोवा की ओर से भेद प्रकट होते हैं। शैतान की जो युक्तियां हैं, प्लानिंग है, यहोवा मेरे ऊपर प्रकट कर देता है और मैं उसमें फंसता नहीं। और तुझे भी बचाने के लिए तेरे तुझे यह सिखाता हूं, दूसरों को भी तुम आगे यही मानना सिखाओ। कुछ बीते दिनों में परमेश्वर ने मुझे शैतान की युक्तियां कुछ प्रकट की, शैतान की कुछ प्लानिंग्स, कि शैतान क्या करना चाहता है, क्या करने वाला है और क्या उसकी प्लानिंग्स है, वो जाहिर कर रहा है, तां जो हम खड़े रहें, तां जो हम लोगों को खड़ा रखें। मैंने लोगों को देखा, पास्टर जी मैं बहुत प्रभु में अच्छा चल रहा था, हमारे घर में कोई डेथ हुई, उसके बाद हमारी prayer बिल्कुल टूट गई और मैं आज बहुत कमजोर हो चुका हूं मसीह में। पास्टर जी मैं, मैं अचानक प्रभु में अच्छा चल रहा था, मुझे कुछ दिन के लिए मैं बीमार हुआ और उसके बाद मेरी prayer टूट गई और आज तक मैं फिर उसमें उठ नहीं पाया। पास्टर मैं बहुत prayer में अच्छा चल रहा था, एक लड़की के साथ मैंने फोन पे बात करनी शुरू कर दी और जब जब मैं बात करता गया और तब तब मेरा prayer में मन लगना कम हो गया और मैं दो तीन महीने अच्छा चल रहा था और उसके बाद मेरी prayer बिल्कुल टूट गई। मैं जी बहुत अच्छा चल रहा था, अचानक मुझे फाइनेंशियली चिंता आई कि मेरे ऊपर ये कर्जा है, मेरे ऊपर इतनी टाइम में ये कम कर्जा कंप्लीट करना है, घर में कोई जरूरत आई और मैंने अपने आत्मिक जीवन को खो दिया, अपनी पवित्रता अपनी prayer लाइफ को खो दिया। कुछ लोगों का ओ जी मेरी लाइफ में ऐसा, मैं मेरे बिजनेस में पास इतना मैं व्यस्त हो गया, बीते दिनों में सीजन में मुझे इतना काम आया, काम आया, मेरी जॉब, जॉब रख लो, आपके बिजनेस में रख लो, आपके जॉब में ओवर टाइम आपने बढ़ा दिया, काम बढ़ा दिया, ओ जी उसके बाद मेरी prayer टूट गई, मैं होलीनेस से बाहर आ गया। मैं जी ऐसी संगति में काम करना चला गया जॉब में जहां मेरी सारी पवित्रता ही खत्म हो गई। ये क्या थी? शैतान वो अलर्ट नहीं थे, शैतान ने कोई ना कोई जुक्ति बनाई। मैंने अपनी मसीह लाइफ अब अपना एक्सपीरियंस बताता हूं। जब मैं नया आया, मुझे मैं, मैं मसीह में आपको बताया, मैं चलता था गिर जाता था, चलता था गिर जाता था। जब भी मैं गिरता था, पाप में गिरता था, prayer में prayer टूट जाती थी, आत्मिक मसीह के साथ जो आनंद होता है, मसीह के साथ जो पवित्रता ही है, जब वो टूट जाती थी तो क्या होता था, कभी मैं निरा-, शैतान मुझे निराशा में लेके गया और मैं पाप में गिर गया, प्रभु से दूर हो गया। क्योंकि अब, अब मुझे पता चल गया, अच्छा मुझे जो शैतान की प्लानिंग पता चल गई, मुझे निराशा आई, मुझे इस, इस बात के कारण निराशा आई और निराशा में होके मैंने अकेलेपन में गया और मैं पाप में गिर गया। अच्छा अभी मुझे निराश नहीं होना, मुझे आनंदित रहना है मसीह में, कभी निराश नहीं होना, क्योंकि जब मैं निराश होऊंगा शैतान मेरे मन में बातें करना शुरू कर देगा और मुझे बहका देगा। पता चल गया अब इस बार नहीं गिरेंगे। अब क्या हो रहा है, अभी मसीह में पूरे जुक्तियों में बड़े नहीं हो और आने वाले जो जनरेशंस होगी, स्पिरिचुअल सन्स होंगे, जनरेशंस होगी, आपको ज्यादा ग्रोथ करते हुए दिखेंगी, ज्यादा बढ़ते हुए दिखेंगे। क्यों? क्योंकि जिन हिस्सों में हम गिर के सीखें उन्हें अभी गिरना नहीं पड़ेगा। इसे बोलते हैं मेंटरशिप।
जिन हिस्सों में हमने गिर के सीखे हम उन्हें अलर्ट कर देंगे। हालेलुया। तो इसीलिए एक अगुए को सुनना इंपॉर्टेंट होता है और एक नबी को सुनना इंपॉर्टेंट होता है। हालेलुया। आत्मिक जीवन के लिए जो आपके लिए अगुवाई करे आपकी। हालेलुया। तो इसी रीति से क्या हुआ और मैं गिरता था, फिर मुझे आगे और आया, अगला टाइम आया, क्या हुआ, शैतान ने मेरे मन में अगली बार आ रहा है, तेरी लाइफ में तेरा यही काम है, तेरा यही काम है, क्या तू गेम ही खिलाता रहेगा दुकान पर लोगों को, यही तेरी लाइफ है, यही तेरी लाइफ है। हालेलुया। मतलब शैतान आपको अभी आपके भविष्य के बारे में बताएगा, यही तेरी लाइफ है, क्या फायदा इस जॉब का, चर्च में सेवा ही करी जा रहा है, की तेरी लाइफ है, क्या है तेरी लाइफ, तू ये जॉब कर रहा है, क्या तेरी यही लाइफ है, क्या तू ये आठ हजार की दस हजार की जॉब कर रहा है, यही तेरी लाइफ है। और आप धनी होने की कोशिश करेंगे, अच्छा मैं फॉरेन का लगाता हूं, मैं फॉरेन का लगाऊंगा, मैं ये बिजनेस प्लान आया मुझे, मैं ये बिजनेस क्यों ना शुरू करूंगा, इतने में खुलेगा बिजनेस, इतना मुनाफा होगा इसमें, मैं ये बिजनेस खोलता हूं। शैतान ने आपको भरमाया, आप उस काम में लग गए, फॉरेन के काम में लग गए, और आपने अपनी पवित्रता या अपनी prayer लाइफ खो दी। और एक चीज याद रखो, प्रभु ने कहा, प्रभु ने कहा कल जब पुलपिट पे जाए इन लोगों को बता देना, ना तो तेरे बल से, ना तो तेरी शक्ति से, और ना, ना तो तेरे, तेरी युक्तियों से कुछ होगा, जो कुछ होगा सेनाओं के यहोवा से तेरे जीवन में होगा। सेना का यहोवा कब कार्य करेगा? जब आप रोज उसके साथ बैठोगे तो वो अपने उद्धार को आपको दिखाएगा यीशु के नाम में। मैंने कहा ये चीज हमारे अंदर भरी हुई है परमेश्वर ने। हालेलुया। मैं अपना बताऊं आपको, अगर एक दिन prayer मिस हो जाए हम रोने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है prayer के बिना तो हम प्रभु के साथ संगति के बिना हम कुछ है ही नहीं है। खाली है शरीर, खाली लगता है पूरा। हालेलुया। तो ये चीज याद रख लो, ये चीज में आप स्थिर हो गए और खड़े रह गए, सब कुछ होगा, सब कुछ होगा, सब कुछ होगा आपकी लाइफ में। हालेलुया। तो शैतान की जुक्तियों से हम अनजान नहीं है। तो फिर मुझे पता है, अच्छा लिखा जो धनी होना चाहेगा वो दुख उठाएगा। मतलब अगर आप धनी होने की कोशिश करेंगे, इसलिए दाऊद ने कहा हे परमेश्वर ना तो मुझे, जब प्लानिंग सोचो, जे अब उसके हल सोचो कि सबसे निराशा आपको गिराती है, शैतान की जुक्तियां। लिखो नंबर एक कि शैतान आपको निराशा में ले जाके गिराता है। कभी भी निराश मत हो। जब कोई निराश करने वाली चीज आए तब उल्टा आनंदित हो और नाचना शुरू करो, स्तुति के भजन गाने शुरू करो। अब उल्टा अपने आप को आनंद में रखने की कोशिश करो। जब निराशा के टाइम, जब पैसे की घटी आए, जब बैड न्यूज आए, जब बीमारी आए, उल्टा करो उसके, पर दुखी मत होना, निराश मत होना।
एक शैतान की युक्ति निराशा में आता है। मुझे उसने एक बार निराशा में गिराया, आगे से मैंने कहा आगे से तू आ, इधर से तुझे बताता हूं। हालेलुया। तो अब शैतान क्या है, वो अगली युक्ति से आता है, हमारी लाइफ की चिंता। निराशा अब चिंता के रूप में आता है कि तेरी लाइफ का यही, तेरी लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है, चल चल कुछ कुछ एफर्ट लगा, कुछ मेहनत कर अपनी लाइफ से। क्या करेंगे लोग? मैंने मैंने कुछ समय मैं ले हंट कर रहा था कुछ दिन पहले लोगों पर, लोगों का प्रेयर कर, ओ पापा जी प्रेयर करना, मुझे बताना कि मैं क्या करूं अपनी लाइफ में, ये करूं या वो करूं। जिसको भी पूछ रहा हूं मुझे बताओ जी ये करूं या वो करूं, मैं अपनी लाइफ में क्या करूं, मुझे कुछ भी मालूम नहीं आ रहा है, मैं ये करना चाहता हूं वो करना चाहता हूं। मैं क्या कह रहा हूं, कुछ भी नहीं करना है इसमें। पहले अपने प्रेयर को, प्रार्थना की वेदी को बनाओ, प्रार्थना के स्थान को नियुक्त करो प्रभु के सामने। तीन चार महीने उसमें स्टैंड लो। पहले लोग ये क्या कह रहे हैं, मैंने कहा अगर तू तुम प्रेयर के बिना अपने कार्यों में सफल होने की कोशिश कर रहे हो, सुन लो सारे बिलीवर्स, मैं विनती करता हूं आपके सामने, एक प्रभु का दास, मान लो इस बात को, कभी भी जब आप प्रेयर के बिना कुछ कार्य को करने की कोशिश कर रहे हो, ओ जी प्रेयर नहीं है वीजा, प्रेयर नहीं है जॉब ढूंढ रहे हो, प्रेयर नहीं है बिजनेस प्लान कर रहे हो, तो आप परमेश्वर को यह कह रहे हो प्रभु मुझे तेरी जरूरत नहीं है, मेरे अंदर बहुत बल है, मेरे अंदर बहुत ताकत है, मैं बहुत बुद्धिमान हूं, मैं कर सकता हूं सब कुछ तेरे बिना। ये प्रभु को ऐसा बोलने के खिलाफ है, प्रभु मुझे तेरी जरूरत नहीं है। मैंने कहा क्या तू ऐसा बोलना चाहते हो तुम? ये बहन तो क्या ऐसा बोलना चाहती है प्रभु को कि प्रभु मैं सब कुछ तेरे बिना कर सकती हूं, मुझे तेरी जरूरत नहीं? नहीं नहीं पास्टर जी मैं ऐसा नहीं, कभी मैंने कब कहा ऐसा प्रभु को? मैंने कहा यही कहने के बराबर है जब आप बिना प्रेयर के अपनी लाइफ में सफल होने की कोशिश करते हो। प्रेयर जीरो है पर आपका ध्यान आपकी प्रेयर रिक्वेस्ट के ऊपर है। प्रार्थना में आराधना समय बिताओ परमेश्वर के सामने, रिक्वेस्ट जो भी आपकी। मैंने कहा सच में बताता हूं, मैंने मिरेकल्स देखे हैं, मैंने देखे हैं अपनी लाइफ में। खड़े हो जाओ प्रेयर में, सब कुछ इजी हो जाएगा लाइफ में। बैठे बैठे देखना कैसे काम होते हैं आपकी लाइफ में। हालेलुया। तो अब क्या हुआ, वो चिंता डालेगा। दाऊद कहता है हे परमेश्वर मुझे इतना भी पैसा ना देना कि मैं तुझसे दूर हो जाऊं। ये शैतान की जुक्ति है ना, उसने जुक्ति के सामने प्रेयर की प्रभु के सामने, मुझे इतना भी धनी ना बनाना कि मैं धन से प्रेम करूं, लालची हो जाऊं और काम में इतना व्यस्त हो जाऊं, अपने राज्य के काम में इतना व्यस्त हो जाऊं और तेरे साथ प्रार्थना में ना बैठूं। कहता मुझे इतना गरीब भी ना बनाना कि मैं चोरी करूं, मैं पाप करूं, उस गरीबी को दूर करने के लिए मुझे गलत काम, जब मैं निराशा में गिर जाऊं। कई वक्त आप जब गरीबी में होते हैं तो आपको निराशा आती है, जब निराशा आती है आप पाप में गिर जाते हो, प्रभु से दूर हो जाते हो।
तो कहता है इतना मुझे निर्भर निर्धन भी ना देना। लिखा जो धनी होना चाहता है वो दुख भी उठाएगा, उसे प्रेशर तो लेना पड़ेगा। मान लो अगर मुझे अपनी टेस्टमनी बनानी थी, कोई पास आया मेरे पास, उन्होंने कहा कि मैं सेवकाई के साथ काम करूं या ना करूं, मैं जी ये काम करने वाला हूं। मैंने कहा मैं तुझे पहले ही बता देता हूं, जब तू सेवकाई के साथ ये काम करने वाला है तो तुझे तेरी जो आत्मिक जीवन पर है, मैंने कहा उसमें 50% तो असर पड़ेगा ही पड़ेगा, वो तेरी prayer पर, पर पड़ना ही पड़ना है। मैंने कहा ये तेरे ऊपर है कि तू उसे 25% उसे सिर्फ फर्क पड़ने दे अपने आत्मिक जीवन में, और तू ये काम भी अपना शुरू करे। बाकी मैं क्या, ये तो कह सकता है मैं 100, मैं क्या 100 तू नहीं कर सकता। अगर इस चीज में तू इसे स्थिर करना चाहे, प्रभु से अनुग्रह मांगना, सब कुछ हो सकता है, पर तूने अपनी लाइफ में देखा भी होगा, तो इसमें अलर्ट रहना, इसमें अलर्ट रहना, ऐसा ना हो कि अपनी, अपनी आत्मिकता को, परमेश्वर के साथ संबंध को खो देना। हालेलुया। मान लो जब मैंने, मैं, मैंने अपना बिजनेस शुरू किया, मैंने अप-, मुझे अपनी गवाही के लिए लड़ना था। हाँ जी, एक कपड़े में, कपड़े के शोरूम में पोछा लगाने वाले व्यक्ति को परमेश्वर खुद का कपड़ों का काम दे रहा है, तो मैंने उसमें जब एक साल उसमें काम किया अपनी दुकान के काम में, तो मेरा उसमें फोकस लगा, मेरा उसमें ध्यान है, मुझे पता मेरी वो कितनी फाइट थी अपने आप से, prayer, मिनिस्ट्री, ये जिम्मेवारी, ये बात, वो बात, बिजनेस, prayer लाइफ, व्यक्तिगत संबंध प्रभु के साथ। हालेलुया। तो उससे, उससे लड़ा, उस चीज से लड़ा, लड़ा, लड़ा और जल्द वो चीज खड़ी हुई। जब खड़ी हुई वो चीज, शैतान को जुकाम हो गया, सांस लेनी मुश्किल होगी उसको। जिस क्रूसड में जा रहा हूं, अपनी गवाही दे रहा हूं और लोगों की लाइफ चेंज हो रही है, जो भी ऑफिस में आ रहा है गवाही दे रहा हूं उसे, ये उसकी लाइफ चेंज हो रही है कि प्रभु कितना सामर्थी है। एक व्यक्ति नूं ਕੂੜੇ ਚੋਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਤਵੰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਖਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਤਵੰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਖੋਟੇ ਨੂੰ ਖਰਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਆ, ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਸੋਨਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਜੀਵਨ ਉਹ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਆ। ਤਾਂ ਕੀ ਆ, ਇਸੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਨਾਲ ਔਰ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਜਿੱਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੈਤਾਨ ਉੱਤੇ ਜੈਵੰਤ ਹੋ ਜਾਓ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। तो इसी रीति से आपको ये समझना है, शैतान की जुक्तियों से हम अनजान नहीं है। तो शैतान की जुक्ति क्या आती? निराशा में, आपकी चिंता के समय में, कुछ भी करो prayer ना टूटो। प्रभु चाहते हैं कि तुम भला है होता जे भी करते और तेरी ये प्रार्थना की लाइफ भी ना टूटती। प्रभु कहता है सब कुछ करो, सुबह उठ के अपना प्रार्थना में समय बिताओ। हाँ, दिन में पूरा बिजनेस में जितना काम करना है करो, जॉब में जाना है जाओ जितना टाइम, रात को आके प्रार्थना करो, पर उस शेड्यूल के बीच में इतना भी अपने आप को व्यस्त मत कर लेना कि तुम ये सुबह और रात मेरे साथ बैठ ना पाओ। हालेलुया।
प्रभु कहते भला है कि तुम दोनों बातों को करते। हालेलुया। ऐसे आपने अपनी लाइफ को रखना है, सब कुछ करना है, पर ये तोड़ के कभी आप नहीं करना है। ये ये चीज याद रखना, मैं वर्ड देता हूं आपको, ये पर्सनली वर्ड देता हूं आपको लाइव, आप मुझे आमने सामने आंखों में आंखें डाल के देख रहे हो। कुछ भी करो, बढ़ो अपनी जिंदगी में, सपनों को स्वीकार करो, जो बनना है बनो, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, सब सपनों को स्वीकार करो, प्रभु के नाम को ऊंचा करो कि मेरे पिता ने मुझे ब्लेस किया। पर संगति तोड़ के जो काम कर रहे हो उसमें परमेश्वर आपके साथ नहीं है। बहाने बना के जिसमें काम कर रहे हो आप कि नहीं प्रभु, टोटली आप सब कुछ छोड़ के, प्रेयर छोड़ के, आत्मिक जीवन छोड़ के आप किसी काम को में नहीं लग सकते, टोटली नहीं छोड़ सकते आप। सुबह और शाम प्रभु को दो दिन में सेवा करो। यीशु मसीह दिन में सेवा करते थे, यीशु की ब्लड सेवकाई की थी, सेवा करते थे और रात और मॉर्निंग प्रभु के साथ बिताते थे। यही चीज है आपका लाइफ का सीक्रेट। तो शैतान का अगला कार्य क्या है? पहले निराशा, फिर चिंता, पैसे की चिंता, और अगला शैतान का एक हथियार आता है कि वो आपको आपकी लाइफ में ये डालने की कोशिश करता है, कोई बात नहीं अगर एक दो दिन तूने प्रेयर ना की, कोई बात नहीं अगर एक दो दिन प्रेयर नहीं, दो महीने हो गए प्रेयर करदे नूं, हुण एक दो महीने घुम, दो तीन दिन घूम लिया तो की गल है। जैसे आदम हव्वा फैमिलियर हो गए थे परमेश्वर के साथ, रोज उपस्थिति, रोज उपस्थिति, रोज उपस्थिति, प्रभु आ रहा है, बातें कर रहा है, उनके लिए ये रोज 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 बन गई। कुछ नया करते हैं ना, शैतान कहता है और आता है आदम हवा को बहकाने, बार बार आ रहा है, बेकार है, तो इस फल को खा ले, परमेश्वर ने बहुत कुछ छिपा के रखा है, कुछ नया टेस्ट करना लाइफ में, खा के तो देख। और उसने फल को खाया, अपने पति को भी दिया, उनकी आंखें खुल गई, पाप ने राज्य किया और उनके ऊपर श्राप आए। और आज वो श्रापों का औरत सामना कर रही है, वो हर बंदा वो श्रापों का सामना कर रहा है। हालेलुया।